सश्रीकाल मैं हाँ पवित फ्रीद कॉर्ट ते तुसी देख रहे हो जी पंजाब हरना ही माचलते तोड़ा सब दा स्वागत कर देयां जो दिवाली दे खास एपिसोड शुब महुरत देवेचाच साधे नाल जोतिश विद्या दे विज्यान तिन महारती मौजूद ने जसी म जान देयां कि दिवाली दातिवार है दिवाली नू रोश्नी दातिवार मन्या जान दा है जो दिन खुशियां लेके आन दा है उर्जा लेके आन दा है बट एदे नाल ही जिवे ऐसी जान देयां की करां दे विच लक्ष्मी जी दी पूजा कीती जान दी है गनेश जी दी चाहिए दियाने ताकी जिंदगी दे विच जो आंड वाला समाय खुशियानाल पर्या होया रहे ते लोकान दे करा दे विच जो था अंदी कमी है ओवी ना होवे ते शुरुवात कर दे आज शुब महुरत दी सब्तो पहला सवाल जसी मांजी तोडे तो लवागे लोक़ां दे विच काफी जादा कन्फ्यूजन जो है दिवाली दे महुरत नो लेके चल रही है सबतों पहला सवाल की दिवाली दा महुरत कदो दाये किश्या पाकफले काफ़ा दे वीट वीःवार नो शाम तो शुरू हो जाएगा तिन वाजी के तरवन जामेंट तो किकी लच कुछ लावमीं पूज के लश्मी पूज करते जाएगी हैं अल्मकर्णाहार्मि ये नैसरे काट Trinity सुल है तक रिख लगन होएगा ता सदे को अठ वैस तक तुसी पूजा राम ना कर सकते हो कई वर यह सी शुरू कर देया जैन्ट कर देया थोड़ा टाइम लगी जान दाए ताइस टाइम टे किती गई पूजा अच्छे चोगडिया चिती गई पूजा दा हमेशा ही शुक पाल मिल कि तुझा सवाल अरमन मलोत्रा जी मैं तोड़े तु लेना चाहूँगी अम्मा वस्या कर दो शुरू होगी क्योंकि बहुत महत्वपून गाल जीडिया लोगा दे माग देविच हमेशा रहन दिया कि अम्मा वस्या नू लाएकि लोगों दे मान दे विच काफी जादा वह सेक्ड़ों बार कॉल करके पूछ रहे हैं कि कहीं गलत तो नहीं हमसे हो जाएगा कुछ चीज ऐसी तो नहीं हो जाएगी अब रिजन क्या है यही जो पूजा है यह पूरे के पूरे साल आपके घर में सिम्रिधी, सुक, निरोगी काया आपके बच्चों का भविष, पैसा, धन और अस्ट परकार की लक्ष में लेकर आएगी अब इसमें बात करते हैं कि 31 और एक का कन्फ्यूजन क्या है, इसके पीछे रिजन क्या है क्या इस रिजन को एस्टोलोजिकल पॉंटे फूज से हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि ये कन्फ्यूजन इतना बढ़ चुका है कि मेरे को लग रहा थर्ड वर्ड वार हो जाएगी इसके उपर, जो मेरे को लग रहा है लेकिन इसको बहुत जोतिश अपने आप में एक बहुत सरल साइंस है, समझने की जरूरत है, उल्जिये ना सुल्जिये क्योंकि हमारे जो हिंदु धर्म के अंदर देवी देवता हैं, उनकी पूजा अराधना करके अगर हम अपनी जिंदगी में बहुत आगे बढ़ सकते हैं, चाहे वो आमावस्या हो, चाहे वो प्रतिपदा हो, लेकिन हमें आशीरवाद और पूरे के पूरे युनिवर्स से पॉस्टिव वाइब्स जो मिलेगी, वो हमें मिलेगी, 31 तारीक को, 31 को हमें मिलेगी, उसमें हमने करना क्या है, वैसे तो 3 बच के 12 मिनट दोपहर को ये लग जाएगी, और ये जाके खत्म होगी, निवंबर 15-13 को, अब जाहिर सी बात है, इस दरमयान ही सारी पूजा होग दिया है, जिसके पीछे लोग भागते हैं, इसके अंदर किये पूजा किया गया, कोई भी किसी तरह का उपाए, आपको सेंक्रों नहीं कुरों टाइम रिजर्ट देता है, पूरे साल आपको रिजर्ट आएगा, लेकिन घुमफिर के हम आ रहे हैं, एक लास्ट जो मैं आप को बताने लगाओं, 31 की ही पूजा करनी चाहिए, और व्रिशब लगन, जैसे कि अभी इनोंने बताया है, व्रिशब लगन का जो महत्व है, वो ये टॉरस इसे इंगलिश में बोलते हैं, टॉरस जो लगन है, ये कैसा लगन है, जो शुक्र से रलेटेड है, अब शुक्र, मादेवी जो लक्षमी के अडॉप्टेड बेटे हैं, शुक्र चारया, लक्जरी, भौतिक सुक, गाड़ियां, बंगले, मकान, दुकान, जो हमें मिल रही है, जो शुक्र दे रही है, तो इन सब चीजों को प्रापती के लिए हमें बहुत सरल, बहुत आसान, बहुत ही सिस अगला सवाल मेरा आपसे रहेगा, कि इस बार की दिवाली जो है, ग्रहों के हिसाब से क्या कॉंबिनेशन बना रही है, अगर हम बात करें तो? देखिए, तीस साल के बाद, ऐसा संयोग बना है कि तीस साल के बाद, शनी देव अपनी मूल तिरिकोंड कुमराशी में रेट्रोग्रेड हैं, जिसे जोतिश में वक्कर हो जाना कहा जाता है, यह उल्टी चाल चल रहे हैं, और खास बात ये भी है कि जो देव गुरु भरस में हैं, और हमारे दो ही महत्तपुन पलेनट, सूर्या अपनी नीच तुला राशी में हैं, और जो मंगल है, वो अपनी नीच करकराशी में है, जो ग्रहों का कंभीनेशन है, तुला राशी में सूर्या के साथ चंदरमा भी ट्रांजिट करेंगे, राहु जो है, वो मीन रा वाजयोग बनाया हुआ है वो बनाया हुआ शनीन है और जो दीपावली है वो गुरुवार के दिन थरस्टे को पड़ रही है और बरस्पति को हम सारे नो ग्रहों में देवताओं को गुरु कहा जाता है तो ये उस दिन गुरुवार होना अपने आप में इस दीवाली को तो इस मामले में देवाली जो है इस बार की वह एक विलक्षन है क्योंकि काफी सालों बात है हर साल हर देवाली पे ऐसा क्रहों का देवाली जो इस बार करना चांदे जी बिलकुल सही कहा वेदी साव ने दस्या बट बहुत ही वदिया जोग एक होर बन रहे है कि बुद्ध नत्ती तरीक नू राशी परवरतन का रहे है और शुकर ना जूती बना रहे है बुद्ध शुकर दी जूती मतलब सर्सवती ते जानी इंडरेक्ट वे ना तिन गरेंगा योग बनेंगा यह भी बहुत वदिया योग है ते नाल जदो सूरज थे हमेशा ही जदो मस्या कतक दे मिनने दी मस्या वाले दिन क्योंके मस्या दा मतलब है सूरज अंदर दी यूती ते हर साल ही सूरज इस महिने नीच दे ही हुं पर जो दिवाली दे दिन ते योग बन दे है यह सानू हमेशा अनर्जी पॉजिटिव दिन दे जी बिल्कुल जसी महां जी खोर सवाल मेरे रहेगा असी हमेशा ही निवेश बहुत बड़ा सवार रहेंदा है क्योंकि लोग की हमेशा ही लाब जड़ा ओ प्राप्ती करना च की दे विच निवेशा आधा करने चाहिए ने ब्रेसपत दी शुकर दृष्टी पहर ही है बुद्ध भी नाली है ना तो बिजनस दा कारिक वी यह बानी दा कारिक वी है ता बिजनस का मकार विच बाते लेता है यह स्टार बहुत अच्छे है कोई भी इन्वेस्टमेंट की चंदर भी अच्छी स्थितीव चरहेगा क्योंकि पहला ता नत्रयोशी ते चंदर के तुदा योग बनेगा जो ग्रेंज हो गया तो उस दिन मस्या देनाल सूरत चंदर जाने चंदर शुकर दे कार्च जाएगा तो शुकर वैसे लश्मी जिदा पहला भी आपा गालकिती क अगला सवाल सर रमन मलोतरा जी मेरा तो अधे तो रोएगा असी हमेशा देख दें कि लोकां दे मन देविच चीज हों दिये पूजा सामगरी नू लाके जो कार देविच पूजा हों दिये लोका नू नहीं पता हुंदा कि पूजा ते बाद वीपक है जा कोई भी ऐसा अंगरी पड़ा हुआ है मोसली लोग उसे अंदेखा करके मोर देन 80 परसंट मैं यहां पर चीज बोर रहा हूं उसे अंदेखा करते हैं और कहीं लोग ऐसे भी है जो सवाई वाले को अपने घर वाले को बोल देते कि साथ कटे कचरे में फैक तो यह गलत चीज है अब पानी में भी बहाना थूड़ा सा यہां पर क्या है कि आजकल आपको पता है कि पानी में भी बहाने के बहूं सारी पबंदियां है यहां पर चल रही है तो अब इसका अल्टर्णेट्ब क्या है कि उस समान को बांद के मंधिर ले जाए मंधिर में वहां पे उन्होंने एक division 1 बॉक्स लगाया होता है पंडी जी ने ताकि वो धर्म के स्थान पे चला जाए ये ना हो जाए कि आप सारी पूजा बहुत अच्छे मूरत में सारी चीजे कर रहे हैं और लास्ट मुमेंट पे आपने जो समान है उसको कहीं न कहीं दो दर फैंके वो सारी के सारी पूजा का ज जी अगला सवाल मेरा आपसे रहेगा वैसे तो हम चाहते हैं कि जो आने वाला जो दिवाली है वो सभी राशियों के लिए अच्छी रहे पर खास तोर पर मैं जाना चाहूंगी कि ये दिवाली किन राशियों के लिए खास रहने वाली है और जिन के लिए खास ना रहे वो क क्या कुछ उपाए जो है वो कर सकते हैं देखो वैसे तो यह जो दीपावली का पर्व है यह सभी राशियों के लिए खास है हम यह नहीं कह सकते कि कोई राशी अनलकी इसमें रहने वाली है लेकिन कुछ राशियों को ग्रहनक्षत्रों की चाल के मताबिक दिखा जाए तो कु यह एक शुप संदेश लेकर के आ रही है अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे तो निक्ट पभिश्या में अच्छे नतीजे मिल सकते हैं मिथुन दाशी वालों के लिए अगर उनकी लव लाइफ में कुछ खटपट चल रही है या कन्फरंट्रिशन चल रही है तो इस वकत जो हमारे नो ग्रहों के गोचर की जो स्थिती है उसके मताबिक मैं कहना चाहूंगा कि उसमें कुछ नया पनाएगा आपकी लव लाइफ में जी ठीक है सिंग राशी की बात करूं क्योंकि करकराशी में जो है वो मंगल अभी नीच के चल रहे हैं ठीक है करकराशी पे शनी के ढहिया भी चल रही है उनके लिए मिला जुला रहने वाली है सिंग राशी वालों के लिए यह जो दिवाली है कई माइनों में खास रहने वाली है प्रमोशन के यूग भी बनेंगे और जो लोग बिजनस में है उनने कोई अच्छा पार्टनर बिजनस पार्टनर मिल देवाली जो है ये खुशी, संपंता, सम्रिधी, प्रस्पेर्टी लेकर के आएगी, वरिष्चक राशी वालों को मिले जुले नतीजे मिलेंगे, डहिया भी चल रही है, फिर आगी धनु राशी, देवगुरु भरस्पती की राशी है, और इन राशी वालों के लिए जो है वो विदेश से कोई अच्छी खबर मिल सकती है, विदेश जानी की कोई फाइल लगाई है, तो को गुड नियूस आपको मिल सकती है, आपके अफ़र्स रंग ला सकते हैं, उसके बाद हम मकराशी की बात करते हैं, तो मकराशी पे शनी की साड़े सती चल रही है, उतरता हु के बाद का जो दिन है आने वाले, वो कुमराशी वालों के लिए बहुत राहत ले करके आने वाले हैं, मीन राशी पे भी शनी की साड़े सती चली है, लेकिन मीन राशी के लिए ये जो ग्रहों का कंबिनेशन है, वो बहुत अच्छा रहने वाला है, जी, बिलकुर, जसी मा अगला सवाल में थोड़े तो पुछना चाहूंगी लोकां दे अक्सर जो है कंप्लेइन रहेंदी है कि कर्दे विच नेगेटिविटी बहुत जादा फील हो रही है पॉजिटिव और नहीं फील हो रहा है देवाली दे दिन्दा इस्तिमाल करके देवाली क्योंकि शुब बह करनी क्योंकि बढ़ियां परिशानिया खास्त और जे एक दिन महत्तव नेना तैना दिना दे विच नेगेटिव नर्जी भी बहुत जादा होंदे जिदा पा कहने नजरा लगी है तो उस तो बादे वी कहा देना कार्दे औरे नू शुद्ध करंदली सब तो बदिया के नम अगर तुसी अपने कार विच अच्छे रांग लगा के राख दे हो हना कचील सीधा चिटा दिन दे रहने हो चंदर काइम रख दे हो और कार विच कुछ जादा इस तरह दिया तस्वीरा नहीं लगांदे जो अग्रेशन वाली यानि ता कार दा औरा सही रहें दे खास्त औ और ते दिवाली तों बाद जा दिवाली वाले दिन कार दे ब्रह्म स्थान ते केसर ते दुद्ध मिला के उसनों तुसी ब्रह्म स्थान ते पाओ अनर जी हमेशा शुबरें दी जी बिलकुल रमन जी अगला सवाल में तो हड़े तो पुछना चाहूंगे असी अक्सर देख देया कि दिवाली वाले दिन जो टोने हैं उनों बहुत जादा देख्या जान दा है चोरा हां ते मना कीता जान दा है इदे बारे थोड़ी जी जानकारी दसो कि लोकानों दिव दिवाली दिन खास किना चीजां दा जो है उत्यान रखना चाहिएडा है क्योंकि असे अफसर कहने कि दिवाली दिन कर तो बाहर ज्यादा नेख्या कौशिच ना करो मतलब अपनी गलत उनकी इंटेंशन होती है वो ऐसी चीज़े कर देते हैं जिसकी वज़े से खामी आजा जिन्होंने भूगतना वो नहीं भूगते हैंगे उल्टे पूल्टे बंदे भूगतने शुरू हो जाते हैं अब देखोगे कि आफ्टर दिवाली जाडू इतने बिखरे हुए हैं उड़त चुराहों में जाकाले कपड़े बहुत सारी चीज़ें होती हैं कोशिश की जाए इन सब चीज़ों से चुराहों से थोड़ा सा बचिए कोशिश की जाए अगर आप आपको एकना हमारे अंदर प्रॉबलम है हम गाड़ी में जा रहे हैं हम बोलते हैं कुछ नहीं होगा ये कुछ नहीं होगा सब कुछ होगा बैया नजर पत्थर पाड़ देती है कुरूड रुपे के शोरूम होते हैं डायमेट्स के बाहर चप्तले टांगी होती है इसका मतलब ये परभाव है ये तं अंदर किये गे वैदिक कारे और तंत्रोक्त इफेक्ट बहुत करते हैं तो कोशिश की जाए बच्चों को जग रहनिया जग घर में कोई बी ऐसा कोई भजुर्ग हो तो इन सब चीजों के ऊपर से क्रॉस ना करें डिस्स बना के रखें कोई जरूरत नहीं है अपने आपको य गार त्यों के रहेगा आने वाले साल में किस तरीके से जो ग्रह नक्षत्र है वो कैसे रहेगग आने वाला साल कैसा रहेगा लोगों के लिए दिखिए जो 2025 की जो शुरुआत होगी उसमें चार फरवरी को जो देव गुरु ब्रस्पती अभी रेट्रोग्रेट हुए हैं वक्र वस्था में हैं वो मारगी हो जाएंगे अब रस्पती हमारे नव ग्रहों में देवताओं के गुरु हैं गुरु का सीधी चाल चलना एक बहुत बड़ा शुब संकेत है नए साल की आमद पे उसके बाद दूसरा महत्तपुर्ण घटना करम होगा जब 29 मार्च 2025 को शनी अपना राशी परिवर्तन करेंगे शनी 28 साल इक राशी में रहते हैं बारा राशी के भरमन में उन्हें 30 साल का समय लगता है अभी वो कुम राशी में गोचर कर रहे हैं और 29 मार्च 2025 को वो कुम राशी से निकल करके मीन राशी में चले जाएंगे जब वो मीन राशी में चले जाएंगे तो मका राशी पर शनी की साड़े सती समाप्त हो जाएगी उनकी साड़े सती समाप्त हो जाएगी ठीक है उसके बाद करक राशी को और वरिष्चिक राशी को शनी की धहिया समाप्त हो जाएगी और मेश राशी पे शनी की साड़े सती शुरू हो जाएगी सिंग राशी और धनो राशी पे शनी की धहिया शुरू हो जाएगी यानि कुछ राशियां साड़े सती और धहिया से मुक्त होंगी तो कुछ राशियां उसके जद में आ जाएंगी ये एक नए साल में एक बड़ा परिवर्तन होगा दूसरा क्या होता है कि राहु और केतु अगर शनी जो है वो अधाई साल एक राशी में रहते हैं राहु केतु 18 में एक राशी में रहते हैं डेड़ साल इस साल उनने कोई राशी परिवर्तन नहीं किया है अगले साल मई महिने में उनका भी राशी परिवर्तन होगा राहु जो है वो मीन राशी में अभी गोचर कर रहे हैं वो अपने पिछली राशी में आ जाएंगे कुम राशी में केतु जो है वो कन्य राशी में गोचर कर रहे हैं ये दो ऐसे पलैनेट हैं जो आगे की तरफ नहीं जाते हैं पीचे लोटते हैं, वो सिंघ राशी पे आजाएंगे। और सिंघ राशी पे धाया भी शुरू हो जाएगी। और मई महिने में ही जो देवगरू भरस्पती है, ये साल में एक बार राशी बदलते हैं। अभी विर्षव राशी में है, यह मिठोन राशी में चले जाएंगे, और बाकी ग्रह सूरे हर महिने राशी बदलते हैं, उस दिन सकरांती होती है, चंदर माहर ढ़ई दिन बाद बदलते हैं, ठीक है ना, और यह ग्रहों का जो बड़े पलैनट जब राशी बदलते हैं, तो उसे लिहाँ से दिखा जाए तो यह जोतिश के अंगल से 2025 ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से काफी महत्तपुर्ण रहने वाला है क्योंकि जब भी कोई बड़ा प्लैनट अपना राशी परिवर्तन करता है तो तमाम 12 राशियों को परभावित करता है आपकी कुंडली में वो कह अक्री सला जडिये तुसी देना चाहो ओंखी ह। साल खतम उन बाला नवसाल भी शुरू होनवाला है , दिवाली वी कुछ दिना देवेच है ते की कुछ सला तुसी देना चाहे देली लोकनौनौनौनौनौनौनौनौहद दीनक्ते शे सकरातम के इन्वर्णमेंट परिवार नाल मिलके दिवाले मनानी चाहिए और उसतों जादा मेस्तव रिष्टें जोड़ेकोद्रतने दियल जित्त लुद्रेत्स, अलLC में सा beton, हमकें, तु व करने चाहिए हो प्रवार में मसल्कलिविदा कोई थे पहों कूझिदीलेल fed आपने परवार विच विश्वाशना बैठ के पूजा करो बहुत खुश्रवो खुशियां असल देवेच तो आड़े परवार तो आनो मिलने याने अगर कार्च सुख है ता बार सुख है लश्मी पूजा तुसी अपने तरीके ना जिस साल जिने भी कार देओं लश्मी ने परसान हो ही जाना है तो एक सही टाइम ते के रहोंगे तो होर जादा बैरिफिट में हो जी बलकल आरमन मलहोत्राजी देखो यह जो साल जैसे अभी अब यहां पर रिष्टो की हो रही है तो यहां पर मैं यह चीज जुरूर बोलूँगा अपने परिवार के साथ जा अपने दोस्तों के साथ जा अपने कोई भी आपके जो अगल बगल जिनको आप अपना मानते हो उनके साथ बैठिये और कोशिश करिए कि आफ्टर दिवा हम लोग हमारे कान सुनना बंद कर चुके हैं हम लोलनी फील कर रहे हैं सारे बंदे अकेले हैं कोटी है तो बड़ी हो गई है लेकिन हरे कमरे में एक एक बंदा भीया तो यहां पर कोशिश की जाए आप अपने आपको सबसे पहले तो आप अपने आपको पॉजिटिव रख यह ताकि जो यह दिवाली है और अगले आने वाले साल आपके लिए अतिश्युप आपके परिवार के लिए बहुत खोशाली बरे हों जी गुर्मीत बेदी जी हमरे शाष्त्रों में कहा गया है तमसोमा ज्योतिर गम है कि हमें अंदकार से उजाले की तरफ ले चलिए तो जिन लोगों से हमें positive wives मिलती हैं हम उनके साथ खुशी महसूस करते हैं सकरातबक उर्जा महसूस करते हैं उन लोगों के साथ हमारा emotional attachment और गहरा हो तो मैं तो यही संदेश देना चाहूँगा कि अपनों के साथ जैसा जसीमान जी ने कहा अनौन प्रोतर जी ने supplement किया कि खु द्रकाति में सब्सदिकल कि पूँद तो पलब कि खुशों में शामला चीकान दोने disposizal मि्रूर स्थिकान ते उम्मीद कर देल के सब्सक्रान लोगोरक से स्था सारकस्राँ perfect झाल झाल